वहीं दिल्ली में भाजपा प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने कहा कि अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी चुनाव में PDA करती है, लेकिन जब 12 साल की बच्ची के साथ जघन्य कांड हो जाता है तो पैंसठ वर्षीय मोईद खान अयोध्या में समाजवादी पार्टी का बड़ा नेता है। तब वे डीएनए और नार्को टेस्ट की बात कर रहे हैं। क्या समाजवादी पार्टी ने इससे पहले कभी किसी अपराधी के नार्को टेस्ट की बात कही है? अखिलेश यादव मोईद खान को पार्टी से निकाल नहीं पाए, उल्टा समाजवादी पार्टी के गुर्गे इस परिवार को धमका रहे हैं। दलितों और एससी एसटी की बात करने वाले राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, प्रियंका गांधी, ममता बनर्जी इस मुद्दे पर अखिलेश यादव से कुछ क्यों नहीं कह रहे हैं?
नार्को और डीएनए टेस्ट कराया जाए। क्या कहेंगे इस पर?
अखिलेश यादव जी और समाजवादी पार्टी जो PDA PDA चुनाव में करते करते थकी नहीं, आज जब 12 वर्षीय निषाद समाज की बेटी के साथ बलात्कार हुआ और बलात्कारी पैंसठ वर्षीय मोईद खान अयोध्या में समाजवादी पार्टी का बड़ा नेता है, फैजाबाद सांसद की टीम का हिस्सा है, वो बलात्कारी है, तो वो डीएनए टेस्ट और नार्को टेस्ट की मांग कर रहे हैं। क्या इससे पहले किसी अपराधी का नार्को टेस्ट और डीएनए टेस्ट और किसी विक्टिम का नार्को टेस्ट और डीएनए टेस्ट कराने की बात समाजवादी ने की है? इसका मतलब कि सेकुलर संरक्षण देना है, क्योंकि अब PDA पर वोट बैंक भारी है। और ये मोईद खान को अभी तक अखिलेश जी निकाल नहीं पाए पार्टी से, उल्टा समाजवादी पार्टी के गुर्गे और गुंडे जाकर इस परिवार को धमका रहे। परिवार का वर्जन भी सामने आया है कि कैसे उनको धमकी दी जा रही है केस वापस लेने के लिए। सवाल यह भी पैदा होता है कि दलितों की, एससी एसटी की बड़ी बातें करने वाले राहुल गांधी, खड़गे जी, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ का खोखला नारा देने वाली प्रियंका वाड्रा, ममता दीदी और सारे जो इंडिया अलायंस के बड़े नेता है, उनके भी मुँह पर कौन सी गोंद लगी हुई है कि वो एक बार भी इस पूरे विषय पर अखिलेश जी को नहीं कह पा रहे हैं कि अखिलेश जी अपनी बॉयज will be boys मानसिकता को छोड़कर ये मोईद खान को पार्टी से लात मारकर निकालिए। ये दिखाता है कि महिला संरक्षण और महिला सुरक्षा पर ये PDA वीडीए सब बाहर चला गया, किनारे हो गया और वोट बैंक को ऊपर रखा है अखिलेश यादव जी ने। ये।